रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री तीसरा अध्याए सो यहूदी की क्या बढ़ाई या खतने का क्या लाब हर प्रकार से बहुत कुछ पहले तो यह कि परमेश्वर के वचन उनको सौपे गए यदि कितने विश्वास घाती निकले भी तो क्या हुआ क्या उनके विश्वास घाती होने से परमेश्वर की सच्चाई व्यर्थ ठहरे कदापी नहीं, बरन परमेश्वर सच्चा और हर एक मनुष जूटा ठहरे, जैसा लिखा है कि जिस से तू अपनी बातों में धर्मी ठहरे और न्याय करते समय तू जै पाए, सो यदि हमारा अधर्म परमेश्वर की धर्मिक्ता ठहरा देता है, तो हम क्या कहें, क्या यह है कि परमेश्वर जो क्रोध करता है अन्याई है, यह तो मैं मनुष की रीती पर गहता हूँ, कदापी नहीं, नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा, यदि मेरे जूट के कारण परमेश्वर की सच्चाई उसकी महिमा के लिए अधिक करके प्रगट हुई, तो फिर क्यों पापी की नाई में दंड के योगे ठहराय जाता हूँ, और हम क्यों बुराई न करें कि भलाई निकले, जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है, और कितने कहते हैं कि इनका यही कहना है, परंतु ऐसों का दोशी ठहराना ठीक है, तो फिर क्या हुआ, क्या हम अच्छे हैं, कभी नहीं, क्योंकि हम यहोदियों और युनानियों दोनों पर यह दोश लगा चुके हैं, कि वे सब के सब पाप के वश में हैं, जैसा लिखा है कि कोई धर्मी नहीं, एक भी नहीं, कोई समस्धार नहीं, कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं, सब भट लग गए हैं, सब के सब निकम्मे बन गए, कोई भलाई करने वाला नहीं, एक भी नहीं, उनका गला खुली हुई कब्र है, उन्होंने अपनी जीभों से छल किया है, उनके होठों में सापों का विश है, और उनका मुह श्राप और कड़वाहट से भरा है, उनके पाउं उनके मारगों में नाश और कलेश है, उन्होंने कुशल का मारग नहीं जाना, उनकी आँखों के सामने परमेश्वर का भै नहीं, हम जानते हैं कि विवस्ता जो कुछ कहती है, उनहीं से कहती है, जो विवस्ता के आधीन है, इसलिए कि हर एक मुह बंद किया जाए, और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योगे ठेरे, क्योंकि विवस्ता के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठेरेगा, इसलिए कि विवस्ता के दौरा पाप की पहचान होती है, पर अब बिना विवस्ता परमेश्वर की वह धरमिकता प्रगठ हुई है, जिसकी क्योंकि कुछ भेद नहीं, इसलिए कि सब ने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित हैं, परंतु उसके अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी यिश्यु में हैं सेत मेत धर्मी ठहराये जाते हैं, उसे परमेश्वर ने उसके लोहु के कारण एक ऐसा प् विश्वास करने से कारेकारी होता है, कि जो पाप पहले किये गए और जिनकी परमेश्वर ने अपनी सहनचीलता से आना कानी की, उनके विशय में वह अपनी धर्मिक्ता प्रगट करें, वरन इसी समय उसकी धर्मिक्ता प्रगट हो, कि जिस से वह आप ही धर्मी ठहरे और ज क्या कर्मों की विवस्था से? नहीं, वरन विश्वास की विवस्था के कारण. इसलिए हम इस परणाम पर पहुँचते हैं कि मनुष्य विवस्था के कामों के बिना विश्वास के द्वारा धर्मी ठहरता है. क्या परमेश्वर केवल यहुदियों ही का है? क्या अन्यजातियों का नहीं? हाँ, अन्यजातियों का भी है. क्योंकि एक ही परमेश्वर है जो खतना वालों को विश्वास से और खतना रहितों को भी विश्वास के द्वारा धर्मी ठराएगा, तो क्या हम विवस्था को